हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं चना दाल की पूरी की recipe लेके आई हूँ, जो कि यूपी और बिहार की बहुत ही फेमस recipe है। सभी तरह के पर्व और त्यौहार में इसे ज़रूर बनाई जाती है, या कोई तरह के स्पेशल चीज़ खाने की हो तो आप इस पूरी को ज़रूर बनाइए। साथ में खीर और सब्जी इसका कॉम्बिनेशन है, बहुत ही ज़बरदस्त लगती है दाल के पूरी के साथ खीर और सब्जी। तो ज़रूर आप बनाइए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ बनाना। मैं सविता आप सबों का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये चना का दाल बॉयल किया हुआ है। रात में ही मैं चना को अच्छे तरीके से फूलने के लिए रख दी थी। सुबह मैं धो के कुकर में डाल दी और सिर्फ दो सीटी लगाई। इसके बाद काफ़ी अच्छे तरीके से ये सॉफ्ट हो गई थी। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, और नहीं तो डायरेक्ट यदि आप सुबह सुबह ही कुकर में डाल दें चना का दाल और दस सीटी लगा दें, काफ़ी अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाती है। तो मैं बॉयल करते समय सिर्फ हल्दी यूज की थी। तो इस तरीके से मैं बॉयल कर ली हूँ, पानी को साइड कर ली हूँ, चने दाल को अलग कर ली हूँ। तो चलिए पहले इसे भून लेती हूँ अच्छे तरीके से। तो मेरी कढ़ाई गर्म हो गई है, सरसों तेल का यूज कर रही हूँ। उसमें मैं फ़ोरन के रूप में पचफोरन डाली हूँ, तेज़पत्ता डाल दी हूँ तोड़ करके, और सूखी लाल मिर्च मैं दी हूँ दो तोड़ करके उसे भी। दालचीनी का एक छोटा सा पीस दी हूँ, साथ में हींग दे दी हूँ। तो प्याज मैं छोटे छोटे टुकड़े में काट के एक प्याज का यूज की हूँ। कलर चेंज होने तक इसे थोड़ा सा भूनना है। तो देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से कलर चेंज हो गई है। अब इसमें मैं मसाला यूज कर लेती हूँ, जो जो मसाला देना है। तो मैं जब भी बनाती हूँ इसी तरीके से फ्राई करके बनाती हूँ। तो मसाले में मैं देखिए जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च का पाउडर दी हूँ। थोड़ी सी तीखी और स्पाइसी दाल का पराठा बनके तैयार हो, पूरी बनके तैयार हो। नमक स्वाद के अनुसार डाल दी हूँ। तो चलिए मसाले अभी भुनना है और सूखी सूखी है। तो ये जो दाल मैं रखी थी बॉयल करके, इसे मैं इसमें डाल देती हूँ। तो इसे अच्छे तरीके से भून लेना है। तो देखिए मैं इस तरीके से सारे मसाले को पहले मिक्स कर लेती हूँ। यदि फ्रेंड्स आप भूनना नहीं चाहते हैं तो डायरेक्ट आप मिक्सी जार में चने दाल को डालिए और जो जो आपको मसाला देना है वो ले लीजिए। अदरक लहसुन का पेस्ट देना चाहते हैं तो उसे भी दे सकते हैं और मिक्सी जार में चला करके उसे तैयार कर सकते हैं। तो मैं क्या करती हूँ, इसी तरह से कढ़ाई में दे करके अच्छे तरीके से इसे भूनती हूँ। फिर ये दाल घाटने वाली आती है, इस तरीके से दबा दबा करके मैं इसका मिक्सचर तैयार कर लेती हूँ। सभी दाल अच्छी तरीके से टूट जाती है, कुछ कुछ दाल गोटे भी रह जाती है, तो खाते समय निकलती है दाल, बहुत ही अच्छी लगती है। तो ये देखिए मैं बिना किसी कोई चीज़ निकाले बगैर दाल घटने से घाट रही थी। आप चाहें तो इस तरीके से दालचीनी और जो सूखी मिर्च दिए हैं वो सब भी साइड कर सकते हैं। तो मैं कुछ भी निकालती नहीं हूँ, सिर्फ दालचीनी साइड करती हूँ और इसके बाद इस तरीके से घाट देती हूँ, यानी कि इस तरीके से दबा देती हूँ तो सभी दाल अच्छी तरीके से टूट जाती है। देखिए कितनी अच्छी तरीके से आपको दिख रही होगी फ्रेंड्स कि कलर भी चेंज हो गई है, काफ़ी अच्छी तरीके से भुना गई है। और इससे जब रोटी आप बनाएंगे, पूरी पराठा बनाएंगे तो काफ़ी ही टेस्टी लगती है खाने में। तो चलिए मेरी ये तैयार हो गई है भुनी हुई। अब इसे मैं एक बॉल में निकाल करके साइड करके रख लेती हूँ। तो खीर का भी मैं यूज की हूँ इसमें। मात्र दो मिनट के अंदर आप कुकर में खीर कैसे बना सकते हैं वही मैं बता रही हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखिए मेरी चावल अच्छे तरीके से पहले बॉयल कर ली हूँ कुकर में और थोड़ा सा दूध डाल करके इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड्स कि कम दूध रहती है और खीर खाने की इच्छा होती है, तो आप इस तरीके से बनाएंगे तो कम दूध में भी आपकी खीर बहुत ही ज़बरदस्त बनके तैयार होती है। बिल्कुल मलाईदार गाढ़ी खीर लगती है और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो एक बार आप इसे ज़रूर बनाएं इस तरीके से, कम दूध में भी आपकी ज़बरदस्त खीर बनके तैयार हो जाती है। तो मैं लगभग पौने लीटर दूध का यूज की हूँ और देखिए मैं इसमें मिक्स कर दी हूँ। ड्राई फ्रूट्स में मैं सिर्फ किशमिश का यूज की हूँ। आप देखिए कितनी गाढ़ी बनके तैयार हो गई है। अब उतारना है तो उतारने के पहले मैं इसमें चीनी अपनी इच्छा अनुसार दे, दे दी हूँ, जैसी मिठास खाना चाहते हैं। बस थोड़ी सी और बॉयल करूँगी, इसके बाद इसे मैं उतार दूँगी। तो इस तरीके से आपकी खीर बनके तैयार हो गई है। सब्जी का लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप उसे देख लीजिएगा फ्रेंड्स। साथ में देखिए मैं आटा भी गूँथ करके रख ली थी और आटा गूँथते समय इसमें मैं कुछ भी नहीं मिक्स की हूँ। नॉर्मली जिस तरीके से चपाती के लिए आप तैयार करते हैं उसी तरीके से आटे आपको तैयार करनी है। तो चलिए दाल का मिक्सचर भी मेरी तैयार है और आटा का दो डो भी मेरी तैयार है। तो चलिए बनाना अब शुरू करते हैं। तो जितनी बड़ी बड़ी बनानी है उसके अनुसार आप ले लीजिए। तो मैं पूरी के जैसी बनाऊंगी तो छोटा-छोटा ही गोला तैयार करूंगी। तो पूरी तो काफ़ी छोटी होती है तो उससे थोड़ी बड़ी मैं बना रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से आप गोल करके इस तरीके से दोनों थंब को अंदर की ओर डालते हुए इस तरीके से गोला बनाइए।
जिससे भरने में आसानी हो। तो इस तरीके से कटोरे शेप में बन गई। अब इसमें मैं देखिए चम्मच की मदद से या हाथ की मदद से मिक्सचर डाल के इसमें डालिए। तो देखिए मैं ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी में दे रही हूँ, आप कम भरना चाहते हैं तो कम भी भर सकते हैं। तो इस तरीके से चारों ओर सर्किल घुमाते हुए उसको बंद करना है। तो देखिए ऊपर की ओर निकल गई है एक्स्ट्रा, लेकिन मैं इसे तोड़ूंगी नहीं। इस तरीके से मैं इसे देखिए दबा दी। इसी तरीके से आपको सभी गोले तैयार कर लेनी है। तो बहुत ही आसान है फ्रेंड्स इसे बनाना, और दाल की पूरी तो बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। इसी तरीके से देखिए मैं सेकेंड भी बना के दिखा रही हूँ भर के। इस तरीके से गोला बनाइए कटोरे के शेप में और भरिए इसको दाल को। इस तरीके से आप सभी गोले पहले एक बार तैयार कर लीजिए, फिर सभी को एक बार बेल करके पूरी बना करके रख लीजिए, जिससे छानने में आसानी हो। तो ये देखिए जब भी कोई तरह का स्पेशल डिश खाने की इच्छा हो फ्रेंड्स तो ये बनाइए। तो देखिए कितनी अच्छी तरीके से मैं सभी गोले को पहले तैयार कर ली हूँ। इसके बाद सभी को बेल करके पूरी बना करके एक साइड कर लूँगी। इसके बाद छानना शुरू करूँगी। तो मैं बेलने के लिए बताती हूँ, दो तरीके से मैं बताऊँगी। एक बेलन की मदद से बताऊँगी, एक बिना बेलन की मदद से तैयार करके पूरी दिखाऊँगी। तो इस तरीके से देखिए धीरे धीरे करना है, नहीं तो क्या होगी कि दाल बाहर आ जाती है, आपकी फट जाएगी। तो इसलिए हल्के दबाव से ही आपको छोटी छोटी पूरी तैयार करनी है, ज़्यादा प्रेशर से नहीं बनानी है। तो चलिए इस तरीके से देखिए आपकी ये पूरी तैयार हो गई है। तो एक मैं दिखाऊंगी बिना बेलन की मदद से। आप यदि बेलन की मदद से नहीं तैयार करना चाहते हैं तो बिना बेलन की मदद से किस तरीके से इसे तैयार कर सकते हैं वो मैं बताऊंगी। तो ये देखिए इस तरह से मैं गोला ले ली हूँ और ऐसे इस तरीके से देखिए घुमाते जाना है। जैसे देखते होंगे मक्का का रोटी बनता है फ्रेंड्स, इसी तरीके से स्टार्टिंग में किया जाता है। या रोटी भी बनाते होंगे चपाती तो इस तरह से करते होंगे। तो इस तरीके से पहले शुरुआती में करके फिर इस तरह उंगली की मदद से इसे दबाते हुए थोड़ा चौड़ा कर लीजिए, यानी कि फैला दीजिए जितना शेप में लेना चाहते हैं। तो बिना आप बेलन की मदद से भी ये पूरी तैयार कर सकते हैं। तो है ना फ्रेंड्स आसान। तो इस तरीके से देखिए मैं सभी बेल करके तैयार कर ली हूँ पूरी। तो चलिए छानना अब शुरू करते हैं।
तो चलिए मेरी तेल काफ़ी अच्छी तरीके से गर्म हो गई है। देख रहे हैं कि छोटा सा मैं टुकड़ा डाल के दिखा रही हूँ। तो अब चलिए मैं एक एक करके पूरी डालते जाऊँगी और ज़्यादा हाई पे नहीं रखना है, नहीं तो क्या होगी पूरी आपकी जल जाएगी लेकिन अंदर से कच्ची रह जाएगी। इसलिए लो टू मीडियम आंच पे ही इसे पकाइएगा। इस तरीके से देखिए उलट पलट करके दोनों तरफ कलर चेंज होने तक आपको पकानी है। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़बरदस्त ये लगती है खाने में। तो देखिए इस तरीके से मैं सभी पूरी उतारते जा रही हूँ और इस तरीके से गर्मा गर्म बना के आप पूरी को सर्व कीजिए खीर और सब्जी के साथ। और हाँ फ्रेंड्स, यदि आप नहीं चाहते हैं कि इस तरीके से तेल में छान के आप पूरी को खाएं दाल वाले, तो यदि आप तावा पे खाना चाहते हैं, यानी कि तावा पे बना के पतले पतले खाना चाहते हैं कम तेल में, तो वो भी मैं बता देती हूँ। तो पहले मैं इस तरीके से देखिए सभी पूरी को तैयार कर ली हूँ। इसे मैं खीर और सब्जी के साथ सर्व कर दूँगी। बहुत ही ज़बरदस्त लगती है फ्रेंड्स। यदि इस तरीके से recipe दाल की पूरी की recipe यदि मेरी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा। और मेरे चैनल पे नए होंगे फ्रेंड्स तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मैं पतला पतला भी दाल के पराठे बना के दिखा देती हूँ। तो पराठे में यदि आप ट्रायंगल बनाते हैं तो उसके आप पराठे कह दिए, यदि रोटी की तरफ बनाते हैं चपाती के जैसे तो आप दाल के चपाती कह दिए। तो चलिए मैं पतले पतले भी बना के दिखाती हूँ। तो इस तरीके से देखिए मैं सभी चपाती को तैयार कर ली हूँ दाल वाले। इसी तरीके से जिस तरह से चपाती बेलते हैं हल्के हाथ से ही बेलना है। और देखिए तावा गर्म हो जाने के बाद इसे डालिए और दोनों साइड हल्का हल्का तेल लगा करके अच्छे तरीके से सेकाई कर लीजिए। तो देखिए तेल लगा रही हूँ और कितनी अच्छे तरीके से ये देखिए फूल रही है फ्रेंड्स। मेरे बच्चे काफ़ी पसंद करते हैं इसी तरीके से, पतले पतले ही पसंद करते हैं। और मेरे पति देव को पसंद आती है वही छाना हुआ काफ़ी पसंद करते हैं, इसलिए मैं मुझे दोनों तरह का बनाना पड़ता है। तो चलिए इस तरीके से मैं बना ली हूँ दोनों तरीके से। तो इसमें से जो भी आपको recipe जिस तरीके से आपको पसंद आई होगी, पतले में या पूरी की तरह छान के, तो जिस तरीके से आपको पसंद आई होगी फ्रेंड्स उस तरीके से आप बनाइए और इन्जॉय कीजिए मेरी इस recipe को, दाल की पूरी को, दाल की चपाती को और खीर सब्जी के साथ बहुत ही ज़्यादा। चलिए फ्रेंड्स फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ। तब तक आप अपने अपने परिवार का ध्यान रखिएगा, ख्याल रखिएगा। Take care, bye friends, thank you.